Hello friends, this is Sonali Ahuja. Welcome to our channel Only Civil Service. As you know friends, हमने हमारा साइटोलॉजी चैप्टर स्टार्ट किया था, जिसको मैंने थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया था, मेम्ब्रान्स, सेल ऑर्गेनलीज और साइटोप्लाज्म और साइटोप्लाज्म में, जिसमें से हमने मेम्ब्रान्स और प्लाज्मा की बात कर ली थी। अब हम बात कर रहे हैं ऑर्गेनलीज की, जिसमें से मैं तीन ऑर्गेनलीज की बात अपनी प्रीवियस वीडियो में कर चुकी हूँ। इस वीडियो में भी हम सेल ऑर्गेनलीज के आगे जितने हमारी रिमेनिंग ऑर्गेनलीज हैं उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। सो फ्रेंड्स, हमारे आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमारे ribosome, Golgi बॉडीज और लाइसोसोम्स के बारे में। इन तीन सेल ऑर्गेनलीज के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करती हूँ राइबोसोम के साथ। राइबोसोम क्या है, कहाँ पर प्रेजेंट होता है हमारी सेल में और इसका काम क्या-क्या है। तो राइबोसोम्स ग्रेनुलर मासेस होते हैं। राइबोसोम नाम से ही फ्रेंड्स के लिए क्लियर है कि राइबो मीन्स होता है RNA plus protein. Ribosome, ribo का मतलब होता है आरएनए प्लस प्रोटीन और जोम से आने होते हैं ग्रेन्यूल्स, सोम से आने होते हैं ग्रेन्यूल्स। तो राइबोसोम्स वो मासेस हैं जो आरएनए प्रोटीन से बने हुए होते हैं, आरएनए और प्रोटीन से बने हुए होते हैं। ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ सस्पेंडेड होते हैं और कभी-कभी साइटोप्लाज्म में फ्रीली भी आपको देखने को मिलते हैं। फ्रेंड्स, जब मैंने आपको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पढ़ाया था तभी मैंने आपको बताया था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो तरीके के होते हैं, smooth endoplasmic reticulum, rough endoplasmic reticulum. तभी हमने ये चीज़ पढ़ी थी कि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उसी में राइबोसोम सस्पेंडेड रहते हैं, जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था। तो ये राइबोसोम्स एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के साथ भी पाए जाते हैं और फ्रीली भी साइटोप्लाज्म में पाए जाते हैं। ये आरएनए कंटेन करते हैं, इनके अंदर आरआरएनए, राइबोसोमल आरएनए होता है और ये इनका जो मेन फंक्शन है, इसे का मेन फंक्शन होता है प्रोटीन सिंथेसिस करना। इनका मेन फंक्शन फ्रेंड्स क्या होता है, प्रोटीन सिंथेसिस करने का, इसलिए इनको protein factory of the cell भी कहते हैं। फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं हमारी सेल है, ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के में भी कुछ आपको राइबोसोम सस्पेंडेड दिख रहे हैं। उसके बाद ये फ्रीली साइटोप्लाज्म में भी आपको दे-, मिलेंगे देखने के लिए। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं डिस्कवरी की। तो जो राइबोसोम की डिस्कवरी है वो एनिमल सेल और प्लांट सेल में अलग-अलग साइंटिस्ट ने की थी। तो जो एनिमल प्लांट सेल में जिसने सबसे पहले बताया कि राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, वो बताया था हमें रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने 1953 में।
सबसे पहले प्लांट सेल में राइबोसोम को देखा था रॉबिन्सन एंड ब्राउन ने 1953 में। लेकिन एनिमल सेल में जिसने हमें बताया कि राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं वो पैलेडे थे 1955 में। इसलिए फ्रेंड्स राइबोसोम को पैलेडे ग्रेन्यूल्स भी कहा जाता है, क्योंकि 1955 में पैलेडे ने बताया था कि एनिमल सेल में राइबोसोम पाया जाता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं कुछ फैक्ट्स हमारे राइबोसोम के बारे में। तो मैंने आपको अभी बताया है कि राइबोसोम को प्रोटीन फैक्ट्री ऑफ सेल भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है, प्रोटीन को बनाने का काम करता है। एब्सेंस ऑफ एनी मेम्ब्रेन, इसके पहले वाली वीडियो में मैंने आपको जो सेल ऑर्गेनेलीज बताए थे वो डबल मेम्ब्रेन थे, मतलब दो मेम्ब्रेन से मिलकर बने थे। लेकिन राइबोसोम एक ऐसा सेल ऑर्गेनेली है जिसके ऊपर कोई भी मेम्ब्रेन नहीं होती, सभी मेम्ब्रेन की एब्सेंस होती है। और हमारे पूरे सेल में सबसे स्मॉलेस्ट सेल ऑर्गेनेली भी राइबोसोम होता है। इसका साइज 170 से 230 आर्मस्ट्रॉन्ग तक होता है, इतना छोटा ये होता है। इसके आगे मैं बात करूं टाइप्स ऑफ राइबोसोम की। इससे पहले भी फ्रेंड्स जब मैंने आपको यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक सेल पढ़ाया था, उसमें मैंने आपको दो तरीके के राइबोसोम तब भी बताए थे कि जो प्रोकैरियोटिक है उनके अंदर सेवेंटी एस राइबोसोम पाया जाता है और जो यूकैरियोटिक होते हैं उनके अंदर एटी एस राइबोसोम पाया जाता है। उसका डिवीजन भी हमने देखा था कि जो सेवेंटी एस राइबोसोम है उसको फिफ्टी एस और थर्टी एस दो यूनिट्स में बांटा जाता है। जो इसकी लार्ज यूनिट है वो फिफ्टी एस होती है और जो स्मॉल यूनिट है वो थर्टी एस होती है। इस तरीके से आप देख सकते हैं एक राइबोसोम बना होता है। अगर मैं सेवेंटी एस की बात कर रही हूँ तो इसकी लार्ज यूनिट फिफ्टी एस होती है और स्मॉल यूनिट थर्टी एस होती है। बट अगर मैं बात एट्टी एस राइबोसोम की कर रही हूँ तो इसकी लार्ज यूनिट इसकी लार्ज यूनिट सिक्सटी एस होती है और स्मॉल यूनिट फोर्टी एस होती है। ये होगी सिक्सटी एस और ये होगी फोर्टी एस। तो इस तरीके से दो तरह के राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, लेकिन इनमें डिफरेंस क्या है? जो सेवेंटी एस राइबोसोम है वो एट्टी एस के कंपैरिजन साइज में छोटा होता है और ये बैक्टीरिया और क्रोमोप्लास्ट में पाया जाता है। फ्रेंड्स ये चीज़ पूछी जाती है कि सेवेंटी एस राइबोसोम किस में पाया जाता है और एट्टी एस किस में। तो जो सेवेंटी एस राइबोसोम है वो बैक्टीरिया और क्रोमोप्लास्ट में पाया जाता है, लेकिन जो एट्टी एस राइबोसोम है वो हायर प्लांट्स और एनिमल्स में, जितनी भी एनिमल्स और हायर प्लांट्स की सेल होती है उसके अंदर एट्टी एस राइबोसोम पाया जाता है। Magnesium ion is essential for binding the ribosome.
इस राइबोसोम को बाइंड करने के लिए हमें मैग्नीशियम आयन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। पहले फ्रेंड्स मैंने आपको ये बताया है कि हमारा जो राइबोसोम है वो आर आर एन ए यानी राइबोसोमल आर एन ए कंटेन करता है, जिसकी हम बात कर रहे हैं। जो एट्टी एस और सेवेंटी एस मैंने आपको जो यूनिट बताई है एस, ये सबवर्ग यूनिट, यूनिट होती है। इस सबवर्ग, सबवर्ग यूनिट का मतलब होता है वन सबवर्ग यूनिट का one into ten raise to power minus thirteen centimetre per second per dyne, ये इतने के बराबर होती है। तो ये फ्रेंड्स हमने बात करी थी राइबोसोम के बारे में, जिसमें मैंने आपको बताया कि इसकी डिस्कवरी किसने की, इसका मेन फंक्शन क्या होता है और ये कितने टाइप का होता है। सेकंड ऑर्गेनेली की मैं बात करूंगी गोल्गी बॉडीज। सेकंड हम बात कर रहे हैं हमारे ऑर्गेनेली की, गोल्गी बॉडीज की। गोल्गी बॉडीज एक इरेगुलर नेटवर्क होता है रॉड लाइक ग्लोबुलर बॉडीज का। ये मोस्टली एनिमल सेल्स में ही देखने को मिलता है। ये देख सकते हैं आप, इस तरीके के क्रिस्टे फॉर्म करता है ये, और इससे ही अलग होकर हमारे वेसाइकल्स बनते हैं। इनका काम, ये वेसाइकल्स जो भी बना रहे हैं एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम प्रोटीन बनाने का काम करता है। हमने फ्रेंड्स एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बात पढ़ी थी कि जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है, यानी प्रोटीन को बनाने का काम करता है। वो प्रोटीन को बनाकर गोल्गी अपरेटस के पास भेजता है। ये गोल्गी अपरेटर वेसाइकल्स बनाकर दूसरे पूरे साइटोप्लाज्म में या सेल के बाहर भेजने का काम करता है। इसकी डिस्कवरी, फ्रेंड्स हम बात करते हैं डिस्कवरी की, तो इसकी डिस्कवरी की थी कैमिलो गोल्गी ने 1898 में। कैमिलो गोल्गी ने हमें बताया था कि सेल में एक सेल ऑर्गेनेली प्रेजेंट है जिसको हम कहेंगे Golgi body. The Golgi apparatus is a major collection and dispatch station of protein products. मैंने अभी आपको फ्रेंड्स बताया है इनका मेन काम क्या होता है कि जो प्रोटीन प्रोडक्ट बनते हैं उसका कलेक्शन करना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से और फिर उसको वेसाइकल बनाकर पूरे सेल में पहुंचाना काम होता है गोल्गी अपरेटस का। ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से पैकेज्ड के फॉर्म में वेसाइकल्स बनाकर प्रोटीन को लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पूरी प्रोसेस दिखाई दे रही होगी। ये हमारा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है जिसपे आपको यहाँ पर राइबोसोम सस्पेंडेड दिखाई दे रहे हैं। ये राइबोसोम्स प्रोटीन सिंथेसिस का काम करते हैं, प्रोटीन बनाने का काम करते हैं। यहाँ सर ये प्रोटीन बनके एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से गोल्गी बॉडी में पहुंचता है, जिससे वेसाइकल्स टूटकर वेसाइकल्स बनाता है और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर इसको पहुंचाने का काम करता है। तो ये पूरी प्रोसेस होती है हमारी गोल्गी बॉडी की, इसलिए गोल्गी बॉडी को हम पोस्टमैन ऑफ द सेल भी कहते हैं। फ्रेंड्स ये कोई पॉइंट भी ध्यान रखना, कई बार पूछा जाता है कि पोस्टमैन ऑफ द सेल कौन कहलाता है, तो हम postman of the cell Golgi body को कहते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स हम बात करें large number of Golgi bodies occur in gland and nerve cells. हमारी बॉडी में जितनी भी ग्लैंड्स प्रेजेंट हैं, नर्व सेल्स जो हमारे ब्रेन में प्रेजेंट होती हैं, इनमें large number of Golgi bodies पाई जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर गोल्गी बॉडीज क्या होते हैं, प्रोटीन का सीक्रेशन करते हैं और यहाँ प्रोटीन की ज़रूरत ज़्यादा होती है, इसके लिए यहाँ पे large number of Golgi bodies पाई जाती हैं। बट जितनी भी हमारी मसल सेल्स हैं यहाँ पर less number of Golgi bodies पाई जाती हैं। अब मैं बात करती हूँ इसके लिए प्लांट सेल में एक अलग नेम यूज़ किया जाता है और एनिमल सेल में अलग। तो प्लांट सेल्स में हम गोल्गी बॉडीज़ को डाइक्टोसोम कहते हैं। प्लांट सेल में फ्रेंड्स क्या कहा जाता है, गोल्गी बॉडीज़ को डेक्टोसोम कहा जाता है। लेकिन जब एनिमल सेल की बात होती है तब गोल्गी बॉडीज़ को लिपोकॉन्ड्रिया कहा जाता है। ये दोनों नेम आपको ध्यान रखने हैं, प्लांट सेल में डाइक्टोसोम, एनिमल सेल में लिपोकॉन्ड्रिया। अगर मैं आपको हर ऑर्गेनेलीज में बताती हूँ कुछ एक्सेप्शन होते हैं, तो यहाँ पर गोल्गी बॉडीज़ के एक्सेप्शन क्या है कि ये सभी एनिमल सेल में पाया जाता है, लेकिन आरबीसी और सीव ट्यूब सेल्स में ये प्रेजेंट नहीं होता। सीव ट्यूब फ्रेंड्स आप जानते हैं कि फाइलम के अंदर प्रेजेंट होता है, तो आरबीसी और सीव ट्यूब सेल्स में गोल्गी बॉडीज प्रेजेंट नहीं होता। तो ये बात करी हमने अपने सेकेंड ऑर्गेनेली की। अब मैं बात करती हूँ आपसे लाइसोसोम की। Lysosome are vacuoles like bodies that secrete enzymes to digest food substance. Friends जो सबसे मेन काम होता है लाइसोसोम का, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने प्रोटीन सिंथेसिस का काम किया, गोल्गी बॉडी ने उसको पहुंचाने का काम किया पोस्टमैन की तरह। अब लाइसोसोम का काम होता है जो भी फूड सब्सटेंस है उसको डाइजेस्ट करना। वो एक तरीके का एंजाइम सीक्रेट करता है जो उस फूड मटेरियल को क्या करता है, डाइजेस्ट करके रखता है। ये मेम्ब्रेन से बने होते हैं, एक पैकेट जैसे स्ट्रक्चर होते हैं और हर सेल में पाए जाते हैं। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कि यहाँ पर ये लाइसोसोम्स गोल्गी बॉडी से टूटकर ही लाइसोसोम बनते हैं और जब भी कोई फॉरेन मटेरियल हमारी सेल के अंदर इंटर करता है तो लाइसोसोम इसे अपने अंदर कर लेता है और बाद में एक्सोसाइटोसिस करके अब हमारी सेल से बाहर निकाल देता है और फूड मटेरियल को डाइजेस्ट करने का काम भी लाइसोसोम करता है। अब मैं बात करूं इसकी डिस्कवरी की, तो इसको सबसे पहले डिस्कवर किया था डी डुवे ने। सबसे पहले किसने फ्रेंड्स डिस्कवर किया था? 1955 में डी डुवे ने। और इसका साइज होता है 0.2 से 0.8 माइक्रोमीटर, 0.2 से 0.8 माइक्रोमीटर। अब इसके फंक्शंस, फंक्शंस इसके बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, और इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम जिनसे अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर इसे डाइजेस्टिव वेसाइकल बोलते हैं तो क्यों, सोसाइटल बैग क्यों बोला जाता है, इसलिए हम स्केवेंजर ऑफ सेल क्यों बोला जाता है। तो लाइसोसोम के अंदर एक पावरफुल हाइड्रोलिटिक एंजाइम प्रेजेंट होता है जो उसे हर ऑर्गेनिक मटेरियल को क्या कर सकता है, लाइसोसोम डाइजेस्ट कर सकता है। तो जितनी भी हमारे सेलुलर डाइजेस्टिव एक्टिविटीज़ होती हैं, हमारे यहाँ जो भी फॉरेन मटेरियल आता है, जो भी फूड मटेरियल आता है, उसको डाइजेस्ट करने का काम करता है लाइसोसोम, इसलिए हम लाइसोसोम को डाइजेस्टिव वेसाइकल कहते हैं।
क्या कहते हैं फ्रेंड्स? डाइजेस्टिव वेसाइकल, क्योंकि ये फूड मटेरियल को डाइजेस्ट करने का काम करता है। उसके बाद इसका सेकेंड नेम होता है सुसाइडल बैग ऑफ सेल। इसे suicidal, suicidal bag of cell क्यों कहते हैं? क्योंकि हमारे सेल को जब भी कोई डैमेज होता है या हमारी कोई सेल डेड हो जाती है तो लाइसोसोम अपनी मेम्ब्रेन को ब्रेक डाउन करता है और अपने पूरे फ्लूइड को उसी टाइम निकालता है ताकि वो क्या कर सके, उसको डाइजेस्ट कर सके ईजिली। इस प्रोसेस में क्या होता है फ्रेंड्स, लाइसोसोम अपने आप को भी डिस्ट्रॉय कर लेता है, इसीलिए हम उसको सुसाइडल बैग ऑफ सेल भी कहते हैं। तो ये कई नामों से पूछा जाता है, मैंने अभी आपको पहले बताया, इसे डाइजेस्टिव वेसाइकल भी कहा जाता है और इसे सुसाइडल बैग ऑफ सेल भी, इसे स्केवेंजर ऑफ सेल भी कहा जाता है। अब lysosome digest intracellular and extracellular substance by exocytosis and endocytosis. ये प्रोसेस मैंने अभी आपको दिखाई थी, आप फिर से देख सकते हैं कि ये जो वेसाइकल्स होते हैं, जो लाइसोसोम है, वेसाइकल्स के फॉर्म में पहले बाहर से फॉरेन मटेरियल अपने अंदर लेता है और फिर उसे एक्सोसाइटोसिस की प्रोसेस से सेल मेम्ब्रेन, जो भी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, उससे बाहर करने का काम करता है। तो ये इंट्रासेल्यूलर और एक्स्ट्रा सेल्यूलर सब्सटेंसेस को डाइजेस्ट करने का काम करता है। दूसरा इसका काम है कि जितना भी अनडाइजेस्टेड मटेरियल जो भी हमारा बच जाता है उसको सेल मेम्ब्रेन के थ्रू हमारे सेल से बाहर निकाल देता है। तीसरा, ये अपने फंक्शंस के हिसाब से क्या काम कर रहा है उस फंक्शन के हिसाब से अलग-अलग शेप में पाया जाता है। Cell breaks down if lysosome explode. Friends, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि अगर हमारे सेल में लाइसोसोम एक्सप्लोड हो जाए, फट जाए, तो हमारे सेल का क्या होगा। अगर फ्रेंड्स ऐसा होता है तो हमारी सेल भी ब्रेक डाउन हो जाएगी, क्योंकि एक तरीका का सुसाइडल बैग का काम करता है और अगर हम लाइसोसोम एक्सप्लोड होता है तो हमारी पूरी सेल ही ब्रेक डाउन हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, इस पूरी वीडियो में हमने हमारे तीन ऑर्गेनेलीज के बारे में बात की है, जिसमें मैंने जो आपको उसके फंक्शंस, उसकी डिस्कवरी और उसके कहाँ पर वो प्रेजेंट होता है, कैसे बनता है, वो सब आपके साथ शेयर किया है। So friends, thank you for watching. Keep like, share and subscribe. Thank you.